सो हेलो एवरीवन, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर सब सभी लोग का हमारे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों स्पेशली जो भी candidates CRPF constable tradesman and technical के 9212 पोस्ट की जो वैकेंसी आपकी रिलीज़ की गई थी, अगर आपने भी इसके फॉर्म को फिलअप किया है और आपका ही पेपर दोस्तों एक जुलाई से होने वाला है, तो आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का डिमांड आ रहा था कि सर जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं डिफरेंट ट्रेड्स के, जीके जीएस के स्पेशली, आप एक वीडियो लेकर आइए जिसके मतलब माध्यम से हमें पता चल सके कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो दोस्तों इस पेपर के अंतर्गत आपका 25 क्वेश्चन है और अगर आपने 25 में से 20 प्लस भी स्कोर कर लिया तो मैं गारंटी देता हूं कि आपकी जो तैयारी है बिल्कुल बूस्टअप है और आपका जो सिलेक्शन है उसको होने से कोई नहीं रोक सकता। इसके साथ में दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि आपकी जो तैयारी है पूरी तरह से अभी पेपर को लेकर के कंप्लीट नहीं है, तो आप सभी लोगों के लिए सभी सब्जेक्ट के इंक्लूडिंग इंक्लूडिंग आपके GK GS, math, reasoning, English and Hindi, ठीक है, इन सारे सब्जेक्ट की दोस्तों जो कंबाइंड पीडीएफ है आपको फोर्टी फाइव रुपीज़ में मिल जाएगी। इस पीडीएफ को लेने के लिए आपको हमारे WhatsApp number nine double zero six nine one triple four six, जैसा कि आप देख सकते हो, इसके ऊपर मैसेज करना है और जल्दी से पीडीएफ परचेज की। और मैं गारंटी देता हूँ कि अगर आपने इस पीडीएफ को पूरा पढ़ लिया ना तो आपके दोस्तों हंड्रेड में से गारंटी है कि आप एटी प्लस स्कोर करके आओगे। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन की क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर वन दोस्तों कह रहा है कि दुनिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है। दुनिया की सबसे लंबी नदी में ऑप्शन है अमेजन, नील, मिसिसिपी और यांगतांगजिंग। तो दोस्तों क्वेश्चन अक्सर आता है कि आपकी लॉन्गेस्ट रिवर और आपकी सबसे वाइडेस्ट यानी चौड़ी नदी, ठीक है। तो लॉन्ग अगर लंबी की अगर हम बात करें तो ये आपकी हो जाएगी आ, नील नदी, ठीक है। नील नदी सबसे लंबी है और अमेजन जो है सबसे चौड़ी नदी है, ध्यान रखिएगा। अगर भारत का पूछ ले, भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा नदी और सबसे जो चौड़ी नदी की अगर बात करें तो ये है आपके ब्रह्मपुत्रा नदी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों question number two, question number two कह रहा है कि भारत के संविधान में जीने का जो अधिकार है ये कौन से अनुच्छेद में आता है, यानी जो आपके जीने की बात है ये किस अनुच्छेद यानी आर्टिकल में की गई है। आर्टिकल 21, आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 17। दोस्तों सबसे फेमस जो आर्टिकल है आर्टिकल 17 है, अक्सर इससे क्वेश्चन आता है कि तो ये किसके लिए है, तो छुआछूत यानी अनटचेबिलिटी के खिलाफ है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आप दोस्तों ट्राई कीजिएगा कि जितने भी आ, आपके स्पेशली एक से लेकर के 20 तक जितने भी आपके राइट्स हैं, ठीक है, आप इसको और आर्टिकल से इसको आप एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि अक्सर इसमें से एक क्वेश्चन आपका फिक्स रहता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों जो आंसर हो जाएगा आर्टिकल 21 और 21 ए दिया रहे, ठीक है, 21 ए, तो आपको 21 ए मारना है, ठीक है। अगर 21 है तो 21, अगर 21 ए दिया है तो 21 ए होगा, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर थ्री, सूर्य के किरण से हमें कौन सी विटामिन मिलती है। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है vitamin B, vitamin C, vitamin D और विटामिन ए। इसमें से कौन सी विटामिन मिलती है? तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि विटामिन डी मिलता है, ठीक है। विटामिन डी का नाम क्या है, तो कैल्सीफेरोल है, ये भी आता है क्वेश्चन, ठीक है, कैल्सीफेरोल कि आपको अब पूछते हैं कि विटामिन ए का नाम क्या है, तो रेटिनॉल है, ठीक है। विटामिन बी में आपके बहुत सारे आते हैं, राइबोफ्लेविन, थाइमिन, ठीक है। विटामिन सी दोस्तों जो होता है आपका एस्कॉर्बिक एसिड हो जाता है, लेकिन आपका जो ऑप्शन डी है यानी सी है, ऑप्शन विटामिन डी जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा इस क्वेश्चन का।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर, भारत का सबसे तेज़ कंप्यूटर कौन सा है? आपके ऑप्शन है प्रत्यूष, मिहिर, पदम और परम सिद्धि। तो दोस्तों आपके जो सबसे सुपर कंप्यूटर का नाम है परम सिद्धि, ठीक है, ये आपका भारत का सबसे सुपर फास्ट कंप्यूटर है, यह भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन आता है कि एक एम बी में कितने के बी होते हैं, ठीक है, तो एक हज़ार चौबीस के बी होते हैं, ये भी क्वेश्चन आता है, कंप्यूटर से भी ये क्वेश्चन आता है। या फिर आपसे पूछ देगा कि इंटरनेट के जो खोज करता है वो किसे कहा जाता है। अगर आपको जवाब पता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, इंटरनेट के जो खोज करते हैं उनके नाम। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये क्वेश्चन दोस्तों आया था आपके पायोनियर ईयर में, ठीक है, आपके मेंशन वाला में, जो क्वेश्चन पिछली बार आपके ट्रेड्समैन के आए थे उसमें ये क्वेश्चन था। तो मैंने पहले ही बता दिया कि आपकी सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो ये है आपकी गंगा नदी, ठीक है, और ब्रह्मपुत्र सबसे चौड़ी नदी है। अगर हम बात कर लेते हैं कि ब्रह्मपुत्र नदी और गंगा नदी मिलकर दुनिया का सबसे जो बड़ा डेल्टा है उसका नाम क्या है? सुंदरवन डेल्टा, ठीक है। सुंदरवन डेल्टा कौन बनाता है? तो ये आपकी ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी मिलकर बनाती है। कहाँ बनाती है? बे ऑफ बंगाल में, यानी बंगाल की खाड़ी में, ध्यान रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत की पहली फिल्म का नाम क्या था? दोस्तों भारत में प्रथम से क्वेश्चन अक्सर आता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, प्रथम से, यानी चाहे महिला पूछ दे कि पहला प्रधानमंत्री कौन थी, राष्ट्रपति कौन थी, मतलब महिला से या फिर प्रथम जो चीज़ है ना उससे एक क्वेश्चन फिक्स है आपका कि रहेगा रहेगा। दोस्तों ये हो जाएगा आपका राजा हरिश्चंद्र, ठीक है। तो प्रथम वाले जितने भी टॉपिक्स होंगे आप पढ़ लोगे, और जो पीडीएफ मैंने बताई ना कि फोर्टी फाइव रुपीज़ के अंतर्गत, इसमें सारे क्वेश्चंस भाई कवर अप है। मैं गारंटी देता हूँ कि अगर आप एक बार इस पीडीएफ को भाई फोर्टी फाइव रुपीज़ में कुछ नहीं जा रहा है, मैंने बहुत लोएस्ट प्राइस रखा है चारों पीडीएफ को मिला करके, इस वजह से कि ताकि सारे लोग परचेस कर सकें। और लाइन बाय लाइन अगर उस पीडीएफ को पूरा आप पढ़ लेते हो ना तो फिर आपको जीके जीएस कहीं से भी पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, मैं ये गारंटी देता हूँ, ठीक है। आप एक बार लेकर के देखो, उसके बाद जैसा होगा आप बताना। इसके बाद है question number seven. Question number seven कह रहा है कि रूस कौन सी महाद्वीप में स्थित है, ठीक है। तो महाद्वीप दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि सात महाद्वीप है और समुद्र पांच महासागर हैं, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आता है। तो रसिया जो है आपके एशिया महाद्वीप में आता है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये आता है कि डार्क कॉन्टिनेंट, ठीक है, यानी जो आ, काला महाद्वीप है किसे कहा जाता है, तो ये आपके अफ्रीका को कहा जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। इसी के साथ में दोस्तों आपके जो ओलंपिक फ्लैग होते हैं उसमें पांच तरह के सिंबल होते हैं, ठीक है। तो आपका जो येलो वाला होता है ये रिप्रेजेंट करता है किसको, तो ये आपका रिप्रेजेंट करता है एशिया को, ये भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट, मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे, ठीक है। सबसे पहले तो मैग्सेसे पुरस्कार दिया किस लिए जाता है, तो दोस्तों रमन मैग्सेसे जो पुरस्कार है ये आपका साहित्य, ठीक है, साहित्य, पत्रकारिता, पत्रकारिता में हाल ही में कुछ दिन पहले 2019 के अंतर्गत आपके रवीश कुमार को दिया गया था। तो जो रमन मैग्सेसे अवार्ड है ये सबसे पहले जो जीतने वाले व्यक्ति थे इनका नाम था रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर ने रमन मैग्सेसे सॉरी दोस्तों, ये आपका विनोबा भावे, ठीक है, आचार्य विनोबा भावे, ठीक है। तो रमन मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले प्रथम कौन थे? तो विनोबा भावे। और रविंद्रनाथ टैगोर कौन थे? तो दोस्तों ये आपके नोबेल प्राइज़ प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति थे कौन? तो रविंद्रनाथ टैगोर। तो अगर क्वेश्चन आपसे पूछ दे कि रमन मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ये थे आपके आ, कौन थे? तो विनोबा भावे थे। और रविंद्रनाथ टैगोर कौन थे? तो इनको दिया गया था प्रथम आपका नोबेल प्राइज़, ठीक है, नोबेल प्राइज़, ये ध्यान रखिएगा किसमें? तो साहित्य के क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? कुछ दिन पहले तक 24 थे, लेकिन अब दोस्तों जो है ये 25 हो गए हैं। फिलहाल आपको बताना है कि एससी यानी सुप्रीम कोर्ट की अभी हाई सॉरी जो जज हैं वो कौन है? CJI chief justice of India अभी फिलहाल में कौन है, ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन, राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? ध्यान रखिएगा दोस्तों कि अक्सर आपके पेपर में ये गारंटी है कि एक क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट डेट से जरूर रहेगा, चाहे आपका ओजोन दिवस पूछ दे, आपका पर्यावरण दिवस पूछ दे, ठीक है, या फिर यह भी पूछता है कि उसकी थीम क्या थी, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अगर राष्ट्रीय मतदाता दिवस का हम बात कर लेते हैं तो दोस्तों ये माना जाता है आपको 25 जनवरी के दिन, ठीक है, 25 जनवरी को। और 25 नवंबर को क्या माना जाता है? 26 जनवरी को तो सभी को पता होगा, 25 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और ओजोन डे की अगर हम बात कर लेते हैं तो दोस्तों ये 16 तारीख को मनाया जाता है, ठीक है, 16 सितंबर को। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 11, भारत का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? ध्यान रखिएगा, भारत का जो संवैधानिक मुखिया होता है कौन होता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष और उपराष्ट्रपति। तो दोस्तों अगर हम बात करें संवैधानिक मुखिया की तो इसमें कंफ्यूजन स्टूडेंट के मन में क्रिएट हो जाएगा कि संवैधानिक यानी कॉन्स्टिट्यूशनल हेड कौन होता है, तो ये आपका भारत का प्रधानमंत्री होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। काफ़ी सारे लोग राष्ट्रपति लगा देंगे लेकिन प्रधानमंत्री होगा। अभी आपको बताना है कि वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है, वाइस प्रेसिडेंट कौन है आपके, वाइस प्रेसिडेंट यानी उपराष्ट्रपति कौन है, लोकसभा के अध्यक्ष कौन है, लोकसभा के उपाध्यक्ष कौन है, और साथ ही साथ आपके राज्यसभा है, राज्यसभा के जो है ये आपके अध्यक्ष कौन है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है बुल्ली। बुल्ली शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी और बास्केटबॉल। तो दोस्तों बुल्ली शब्द का जो प्रयोग है ये किया जाता है आपके फुटबॉल के अंतर्गत, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बुल्ली शब्द का प्रयोग किसमें किया जाता है? तो आपके आ, फुटबॉल के अंतर्गत। इसी तरह से आपके कप से पूछ देगा कि डूरंड कप का संबंध किससे है, ठीक है, तो डूरंड कप आपका फुटबॉल से। आपका डेविस कप का संबंध किससे है, यानी कप से भी यानी खेल खिलाड़ी से भी ये क्वेश्चन आपका रहेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किस भारतीय एथलीट को उड़न परी के नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है हिमा दास, मीराबाई चानू, पीटी उषा और इनमें से कोई नहीं। तो इसको तो खैर बताने की जरूरत नहीं है, ये आपकी पीटी उषा को जाना जाता है, ठीक है। ढींग एक्सप्रेस, ढींग एक्सप्रेस किसको कहा जाता है? तो ये आपकी हो जाएंगी हिमा दास, ठीक है। अगर पूछ दे कि आ, फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? तो आपके मिल्खा सिंह जी को। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वेदों में सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? आपके चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। सबसे प्राचीन आपका ऋग्वेद हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों ऋग्वेद का संबंध किससे है? तो इसमें मंत्रों के बारे में बताया गया है, ठीक है, मंत्रों के बारे में आपके सामवेद में दोस्तों आपके गायन, ठीक है, गायन यानी कि जो आपका सॉन्ग वोंग से रिलेटेड है आपका सामवेद। यजुर्वेद ये आपका आयुर्वेदा से रिलेटेड है, ठीक है, आयुर्वेद से। और अथर्ववेद दोस्तों इसमें आपके जितने भी आ, कथा कहानी हो गए, ठीक है, कथा कहानी हो गए, काली जादू वगैरह होगा, काला जादू वगैरह होगा, सारा चीज़ इसमें अथर्ववेद में इंक्लूड है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भाभा परमाणु अनुसंधान अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ठीक है, आपके ऑप्शन है ट्राम्बे मुंबई, नई दिल्ली, बेंगलुरु और कोलकाता। तो दोस्तों ये आपके ट्राम्बे मुंबई में स्थित है और पूछ देगा कि बी एच आर सी, ठीक है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का जो अभी वर्तमान में हेड कौन है, ये कौन है, ठीक है। तो हेड जितने भी हैं टॉप, ये आपको पढ़ के जाना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किसने खालसा पंथ की स्थापना की? गुरु गोविंद सिंह, गुरु नानक, गुरु अंगद, गुरु रामदास। तो दोस्तों आपके खालसा पंथ की स्थापना की थी गुरु गोविंद सिंह जी, जो कि दसवें गुरु थे, ठीक है। और उसके बाद गुरु नानक जो थे इसके संस्थापक थे, ठीक है, किसके? तो सिख जो गुरु परंपरा है उसके संस्थापक थे। गुरु अंगद जो थे दोस्तों इनका संबंध था कि आ, कहा जाता है कि इनके समय में ही जो गुरुमुखी है ये लिखी गई थी, ठीक है, गुरुमुखी। और आपके गुरु रामदास, गुरु रामदास जी जो थे इनके समय में ही अकबर ने 500 जो एकड़ है या फिर बीघा है ज़मीन डोनेट की थी, जिसके ऊपर आज फिलहाल आपका गोल्डन टेम्पल जो अमृतसर में स्थित है वो बना है, बनाया गया था अर्जुन देव के द्वारा। कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? दोस्तों नृत्य से एक क्वेश्चन फिक्स रहेगा, कर्नाटक, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश और हरियाणा। तो दोस्तों कथक और कथक कली में अंतर है। कथक दोस्तों आपका उत्तर प्रदेश से रिलेटेड हो जाएगा और कथक कली दोस्तों आपके केरल से है, ध्यान रखिएगा, कथक और कथक केरल। बिरजू महाराज के बारे में पूछता है कि बिरजू महाराज का संबंध किससे था, तो उनका संबंध कथक से था, ये भी ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सबसे कठोर होता है? ठीक है, आपके ऑप्शन है सीसा, हीरा, एल्युमिनियम और ग्रेफाइट। तो दोस्तों सबसे जो हार्ड होता है ये आपका हीरा होता है, यानी डायमंड होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, डायमंड। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, आग खा कप का संबंध किससे है? तो दोस्तों ये क्रिकेट से है, जैसा कि आप सभी को पता होगा। आपसे मैं पूछता हूँ कि रणजी ट्रॉफी का संबंध किससे है? रणजी का, ठीक है, रणजी का। देवघर ट्रॉफी का संबंध किससे है? देवघर ट्रॉफी का, ठीक है। ये सारे क्रिकेट से संबंधित है, लेकिन आपको याद रखना है। बांदीपुर अभ्यारण्य कहाँ पे स्थित है? बांदीपुर आपके जो अभ्यारण्य है, आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश। तो दोस्तों बांदीपुर जो अभ्यारण्य है ये आपके स्थित है कर्नाटक के अंतर्गत, ध्यान रखिएगा, ठीक है, बांदीपुर कर्नाटक में। अगर मैं आपसे पूछूं कि घना जो पार्क है, बर्ड सेंचुरी है, वो कहाँ पे स्थित है? सुंदरबन कहाँ पे स्थित है? ठीक है, Simlipal national park, Simlipal national park कहाँ पे स्थित है? तो दोस्तों सिमलीपाल आपके उड़ीसा में स्थित है, ध्यान रखिएगा। तो यानी जितने भी अभ्यारण्य है, मैं दोस्तों इस वीडियो को कराने का मेरा मेन मोटिव यही था कि आप सभी लोगों के मन से जो क्वेश्चंस के रिगार्डिंग डाउट है कि क्वेश्चंस किस तरह के आएंगे, बिल्कुल इसी टॉपिक्स को आपको पढ़ करके जाना है, ध्यान रखिएगा। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? सभी लोग बता देंगे सात रंग होते हैं, ठीक है। लेकिन इंद्रधनुष जो है वो चमकता कैसे है? तो स्केटरिंग ऑफ लाइट के कारण चमकता है, क्वेश्चन साइंस से भी आएगा, ठीक है, स्केटरिंग ऑफ लाइट के। अभिज्ञान अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन थे? दोस्तों आपके बुक से भी एक क्वेश्चन जरूर आएगा, कालिदास, मुंशी प्रेमचंद, रविंद्रनाथ टैगोर और जयशंकर प्रसाद। तो दोस्तों अभिज्ञान शकुंतलम के जो लेखक थे इनके बारे में आप सभी को पता होना चाहिए और इसका जवाब आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे, ठीक है। अगर हम बात कर लेते हैं कामायनी, कामायनी एक पुस्तक पुस्तक है जो कि मोस्ट फेमस है, ये किसके द्वारा लिखी गई थी? कामायनी, ठीक है, कामायनी, कामायनी, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर की कुछ कृतियां हैं जिसके बारे में बात कर लें, गीतांजलि, ठीक है, गीतांजलि मोस्ट फेमस है गीतांजलि, इसके लिए नोबेल प्राइज़ भी इन्हें मिल चुका है, ठीक है। तो अगर हम बात कर लेते हैं मुंशी प्रेमचंद के बारे में तो गोदान, ठीक है, गोदान इनकी प्रमुख रचना थी, बहुत सारी रचना है लेकिन गोदान इसमें से फेमस है। और अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक आपके कालिदास जी थे। इसके बाद है दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो आप सभी को पता होगा कि ये और कोई नहीं बल्कि आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। अबुल कलाम आज़ाद दोस्तों जो थे प्रथम शिक्षा मंत्री थे, ध्यान रखिएगा। शिक्षा मंत्री कौन था प्रथम? तो अबुल कलाम आज़ाद और सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया गया था पहला गृह मंत्री, जो आज के डेट में अमित शाह जी हैं, ठीक है। सर्वपल्ली राधाकृष्णन पहले जो थे ये उपराष्ट्रपति थे, ध्यान रखिएगा। उपराष्ट्रपति कौन थे आपके? Sarvepalli Radhakrishnan ji. Question number twenty four, मनुष्य ने सबसे पहले किस जंतु को पालतू बनाया था? तो दोस्तों सबसे पहले इन्होंने कुत्ता को जो है ये पालतू बनाया था, ये भी क्वेश्चन आता है। एक क्वेश्चन और आता है कि मनुष्य जो है यानी मनुष्य जो थे सबसे पहले किस धातु का प्रयोग करते थे? तो काफ़ी सारे लोग लोहा मान करके आ जाएंगे, लेकिन नहीं, सबसे पहले उन्होंने कॉपर का, ठीक है, कॉपर यानी तांबा का प्रयोग किया था, ध्यान रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो कि इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, एटीएम का पूर्ण रूप क्या है? इसका जवाब मुझे नहीं पता है, आप सभी लोग बताइएगा, ठीक है। ऑप्शन देख लीजिए और मैं टारगेट करता हूं कि आपने कम से कम ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन इसमें स्कोर किए होंगे। दोस्तों अगर आपकी तैयारी अभी तक स्ट्रॉन्ग है तो ठीक है, अन्यथा मैं एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप जल्दी से जाकर के पीडीएफ को परचेज़ कीजिए। जो पीडीएफ है उसमें most important valuable questions content उसमें है, ठीक है। एग्जाम के बाद बहुत पछताइएगा आप, और इसी वजह से मैंने उसकी प्राइस एकदम लो फोर्टी फाइव रुपीज़ रखी है चारों पीडीएफ को मिला करके। तो जल्दी से जाइए WhatsApp number nine double zero six nine one triple four six पर कॉन्टैक्ट कीजिए और पीडीएफ को परचेज करके जल्दी से पढ़ने में लग जाइए, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है, ठीक है। तो I hope दोस्तों कि ये सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो धन्यवाद, जय हिंद।